Friends, आज मैं शेयर कर रही हूँ तीन kids friendly recipes जिसे आप एक Happy Meal की तरह अपने बच्चों को सर्व कर सकते हो। Happy Meal के लिए हम बना रहे हैं Crispy Potato Smileys, एक Easy Pasta Recipe और डेजर्ट में Caremal custard pudding। सबसे पहले हम Caremal custard pudding बनाएंगे और ये बहुत ही इजी है। एक non stick heavy bottom pan में हम चार बड़े चम्मच शुगर ऐड कर देंगे। चीनी को फैलाकर सिम पर छोड़ देंगे। चीनी के मेल्ट होने पर हम इसे हिलाना शुरू करेंगे और उसे गोल्डन होने तक पका लेंगे। हमारा कैरमल तैयार है। फ्रीज किए हुए बोल्स में मैंने कैरमल को डिवाइड कर दिया है। कस्टर्ड के लिए मैंने चार बड़े चम्मच वनीला कस्टर्ड पाउडर लिया, उसमें सौ एम एल दूध मिलाकर उसे घोल लिया है। चार सौ एम एल दूध में एक बड़ा चम्मच शुगर डालकर मिला लिया है। कस्टर्ड को हिलाते हुए इस तरह से पोर करेंगे और उसे कुक कर लेंगे। धीरे धीरे हमारा कस्टर्ड बिल्कुल थिक हो जाएगा। हमें रेगुलर कस्टर्ड से ज़्यादा गाढ़ा कस्टर्ड चाहिए इस तरह का। इसके बाद हम देखेंगे कि शुगर ऐसा हल्का टाइट हो गया है। इसके ऊपर हम अपने कस्टर्ड को फैला देंगे और उसे ऊपर से लेवल कर लेंगे स्पून से। उसे ढकने के लिए इस तरह का प्लेट ले लिया है मैंने। एक कढ़ाई में पानी गर्म करने रखा था, उस पर स्टैंड रखकर हम अपने कस्टर्ड बॉल्स को प्लेस करके ढक के पंद्रह मिनट कुक कर लेंगे। ये हमारा कस्टर्ड रेडी है। आप इसे फ्रिज में ठंडा भी कर सकते हो। हम स्माइली बनाएंगे। दो बड़े उबले और मैश किए हुए आलू में मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है। दो बड़े चम्मच कॉर्नस्टार्च ऐड कर देंगे। चाहो तो सीजनिंग के लिए काली मिर्च पाउडर, चिली फ्लेक्स वगैरह ऐड कर सकते हो और सबको मिला लेंगे। अगर आपका आलू मिलाने के बाद चिपचिपा लगे तो उसे फ्रिज में रेस्ट कर लें। इसे इस तरह से बेल लें और फिर उसे काट लें राउंड शेप में। एक स्ट्रॉ की मदद से इस तरह से आइस बनाएंगे और स्पून से इस तरह से स्माइली बना लेंगे। पलटाकर दूसरे साइड से भी सेम रिपीट कर लेंगे। आइस और स्माइली का स्माइल अच्छे गैप से बना लें, एक्स्ट्रा आलू वगैरह रिमूव कर लें क्योंकि फूलने की वजह से फ्राइंग के टाइम ये गैप्स थोड़े भर जाते हैं। तेल गरम था, इसमें मैंने स्माइलीज को डाल दिया है और इसे स्लोली पलटाते हुए मीडियम आंच पर हम क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। देखिए हमारे कलर अच्छा आ चुका है, हमारे क्रिस्पी स्माइलीज रेडी हैं। इसे हम रिमूव कर लेंगे। अब नेक्स्ट हम बनाएंगे पास्ता। पैन में ऑयल ऐड किया, बटर ऐड किया, उसमें हमने बारीक कटे हुए लहसुन ऐड कर दिए, उसमें बारीक कटा हुआ प्याज और कैप्सिकम, आप चाहो तो अदर वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हो। इसमें हम बॉयल पास्ता ऐड कर देंगे।
सॉल्ट, उसे भी उसके साथ मिक्स करके थोड़ा सा पका लें। उसके बाद चिली फ्लेक्स और काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है, चीज़ ऐड किया और थोड़ा मेयोनीज़ ऐड कर दिया है मैंने। पास्ता का बचा हुआ पानी या दूध थोड़ा ऐड कर लें और मिक्स कर लें तब तक चीज़ मेल्ट होकर सब एक सॉस की तरह बन जाए। इस तरह से हमारा पास्ता रेडी हो चुका है। इसमें लास्ट में आप पास्ता सीजनिंग और ऑरिगेनो वगैरह ऐड कर सकते हो। इस तरह से हमने बिना मैदा यूज़ किए वाइट सॉस पास्ता तैयार कर लिया है। चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और कमेंट करें। तो मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में इसी तरह के टेस्टी यमी रेसिपीज़ के साथ। Stay healthy, stay happy, stay fit.